Per head का क्या मतलब होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Per head का मतलब होता है प्रति व्यक्ति। प्रति व्यक्ति मतलब हर व्यक्ति का या हर व्यक्ति के लिए। यानी कि जैसे मान लीजिए पांच सेब हैं और पांच लोग हैं और हर व्यक्ति को एक एक सेब दिया गया, तो हम कहेंगे Per head जो है एक सेब दिया गया। Per head मतलब हर व्यक्ति को एक सेब दिया गया। इसी तरीके से मान लीजिए कहीं आप दस लोग मिलकर पार्टी करने गए और पार्टी का जो खर्चा है वो मान लीजिए दस हज़ार रुपये हुआ, तो Per head जो है वो खर्चा हज़ार रुपये हुआ, यानी कि हर व्यक्ति के हिस्से में हज़ार रुपये आए। तो इस तरीके से हर व्यक्ति का जो हिस्सा होता है या हर व्यक्ति या प्रति व्यक्ति के लिए Per head कहा जाता है। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि रात के खाने की लागत प्रति व्यक्ति हज़ार रुपये थी, तो आप कह सकते हैं the cost of dinner was five hundred rupees per person. या अगर आप ये कहना चाहें कि उन्होंने कुल लागत निर्धारित करने के लिए प्रति व्यक्ति खर्च की गणना की, तो आप कह सकते हैं they calculated the expenses per head to determine the total cost.
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।